Hello my dear student, welcome to missile classes. My dear student, आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो है सेमेस्टर फाइव के पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स पेपर के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, यानी कोर पेपर ट्वेल्व के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने बहुत ही अच्छी तरह से आप लोगों के लिए पॉलिटिकल साइंस के कोर पेपर इलेवन को बहुत अच्छी तरह से अपलोड कर चुका हूं। कोई भी कैंडिडेट अगर अभी तक नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को जाके अच्छी तरह से देखें। और ये क्वेश्चन जो है ये दो हज़ार उन्नीस के प्रीवियस के क्वेश्चन पर रिलेटेड है। तो my dear student, चलिए हम लोग बिना देर के क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगर कोई कैंडिडेट मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को पहले Subscribe कर ले, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो my dear student, मैं क्वेश्चन की ओर मूव करने से पहले मैं बता दूं, ये क्वेश्चन जो है वो दो हज़ार उन्नीस के पैटर्न पर आधारित है। यानी आप अगर B B M K U या B B M K U हो या वी बी यू हो, विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी हो या विनोबा भावे यूनिवर्सिटी हो, ये दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों का सिलेबस लगभग लगभग सेम ही है। और my dear student, मैं इसी के साथ मैं बताऊं, अगर आप तैयारी कर रहे होंगे तो जो क्वेश्चन आप प्रिपेयर किए हैं, तैयारी किए हैं, वो क्वेश्चन आपसे एग्ज़ाम में आने वाला जो आपका नज़दीकी एग्ज़ाम है उसमें पूछे जाएंगे या नहीं, इसके रिगार्डिंग आज हम लोग बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ मैं बताऊं my dear student, अगर आप चाहते हैं कि सर सेमेस्टर सिक्स के लिए किस तरह से हम लोग प्रिपेयर करें तो याद रखिएगा वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि मैं बीच में बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट बताने वाला हूं। शायद ये सुनकर आप लोग बहुत ही खुश हो सकते हैं। और जो भी बताऊंगा my dear student वह हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ अभी ऑनलाइन के ज़माना हो चुका है। तो चलिए हम लोग बिना देर के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और मैं स्टूडेंट मैं क्वेश्चन के आंसर नहीं बताऊँ, सबसे पहले आपको मैं बताना चलूँ बताते चलूँ कि जो आपके पेपर है, पेपर में लिखा रहता है दो टॉपिक के बारे में, यानी आपको वो पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला लिखा रहता है कि अभ्यर्थी अपने भाषा में उत्तर दें, ये सभी को पता है। और दूसरे जगह पे लिखा रहता है कि किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर दें, किन्हीं पांच प्रश्नों का उत्तर दें। तो जिसमें से आपके पेपर में लिखा गया कि किन्हीं चार प्रश्न का उत्तर दे, जिसमें से प्रश्न संख्या एक कंपलसरी है, यानी प्रश्न संख्या एक को आपको हर हाल में बनाना होगा, यानी आपके पास और लॉन्ग क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन करना है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने इस तरह से भी देखा है अभी तक एग्जाम में कि वो क्वेश्चन को पढ़ते नहीं है और करते क्या है कि आंसर को लिखना स्टार्ट कर देते हैं, और बाद में जब टाइम बीतते चला जाता है तो उसे मालूम चलता है कि हमें चार क्वेश्चन नहीं तीन क्वेश्चन करने के लिए कहा गया था। तो चलिए ये पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला आपके सामने ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं और ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि पेपर जो चेक करते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से ही उन्हें पता चल जाता है कि स्टूडेंट कितना स्टूडेंट के अंदर कितना कैपेबिलिटी है, कितना लिखने की क्षमता है, कितनी वह बुद्धिमान है।
तो चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन को ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन में चलूं तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, प्रशासन मूल्य रूपन किस भाषा का शब्द है? तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी संस्कृति। याद रखिएगा अगर आप सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर सिक्स तक पढ़ाई कर रहे होंगे या आगे और करने वाले हैं तो my dear student मेरा दो बात को आप लोग नोट कॉपी में नोट कर लें। अगर आप ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को देखे होंगे, अभी तक सेमेस्टर फाइव पहुंच गए होंगे तो सेमेस्टर फाइव तक आप देखे होंगे हर एक पेपर में आपके एक स्टेटमेंट यानी दो स्टेटमेंट आपसे पूछे जाएंगे, इस तरह से स्टेटमेंट पूछे जाएंगे और एक बुक के बारे में, यानी इनका राइटर कौन है, इस पुस्तक का लेखक कौन है। यानी अगर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से करते होंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपका मार्क्स अच्छे आ सकते हैं। तो देखिए स्टेटमेंट है और आपके सामने ऑप्शन है, इसका आंसर लगाना है। कोई भी क्वेश्चन का आंसर अगर आपको पता ना हो गूगल पे सर्च करिए, सब क्वेश्चन का आंसर मिल जाएंगे। अगर कोई भी क्वेश्चन का आंसर पता ना हो तो कॉमेंट बॉक्स में बताएं, मैं डियर स्टूडेंट मैं आपको हेल्प करने के लिए चौबीस घंटा रेडी हूं। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, लिखा है कि निम्न में से कौन P O S D O दृष्टि का समर्थक है। तो याद रखिएगा इनका जो जो भी राइट आंसर होगा आप गूगल पे सर्च करें, जो क्वेश्चन का आंसर नाम समझ में आए मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उनके हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। ये जो क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से दो हज़ार उन्नीस में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे ही दो हज़ार उन्नीस के पेपर को हम लोग डिस्कस करेंगे, करने के बाद हम लोग दो हज़ार बीस में भी देखेंगे किस प्रकार से क्वेश्चन को रिपीट किया गया है। आप देख सकते हैं कि किस तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे गए हैं। और एक क्वेश्चन मैं बताऊं बजट के बारे में, बजट का शब्द का अर्थ होता है चमड़े का थैला। और बजट का आपके पास क्वेश्चन कहा गया है कि बजट का निर्माण कितने सभी देशों में कितने साल के लिए किया जाता है, तो याद रखिएगा एक साल के लिए किया जाता है। अगर कहा जाए कि इंडिया में कितने कब से कब तक चलता है, तो याद रखिएगा एक अप्रैल से याद रखिएगा इकतीस मार्च तक। ये my dear student बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव के एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन का आंसर जो भी होगा आप गूगल में ढूंढ लें, क्योंकि आपके पास भी समय कम है, मेरे पास भी समय बहुत ही इनफ है। तो चलिए अगला देखते हैं। और अगला क्वेश्चन को जाने से पहले मैं बम्पर ऑफर लेकर आया हूं आप लोगों के लिए। सबसे पहला देख सकते हैं ऑल यूनिवर्सिटी, यानी आपके झारखंड में जितना भी यूनिवर्सिटी चल रहे होंगे सभी यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट मायने रखते हैं। तो my dear student यहाँ से आप वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, मेरे बातों को आप लोग गौर से सुने। पहला ऑल यूनिवर्सिटी यानी सभी यूनिवर्सिटी के लिए ये उपलब्ध है। Our facilities, आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलने वाले हैं, तो पहला फैसिलिटीज़ याद रखिएगा ऑनलाइन क्लासेस, यानी आप जहां भी ऑफलाइन क्लासेस करते होंगे आपको घर से चलकर ट्यूशन आना पड़ता है। और याद रखिएगा सप्ताह में आप तीन दिन आना पड़ता है। और याद रखिएगा आपको, आप अगर ट्यूशन पढ़ते होंगे तो आप मंथली भी लेते होंगे, तीन सौ रुपया लें या फोर हंड्रेड या फाइव हंड्रेड। मैं मिनिमम मानता हूँ कि हर एक स्टूडेंट से तीन सौ रुपया पैसा लिया जाता है। तो अगर एक सेमेस्टर का प्रिपेयर कर रहे होंगे तो तीन छक अठारह, छः महीना में आपको कोर्स कंप्लीट कराया जाता है, तो तीन छक अठारह सौ रुपये आपको देना पड़ता है। तो याद रखिएगा अठारह सौ के जगह पे आप लोग, मैं आप लोगों के लिए missile classes हमारे पूरे टीम लेकर आए हैं बहुत ही कम प्राइस में, सबसे बेस्ट से बेस्ट कंटेंट भी होंगे। आपको प्राइवेट पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, यानी जो कॉपी कलम लेकर आप ट्यूशन जाते हैं वो आपको करना नहीं होगा। पहला। दूसरा याद रखिएगा, तीस चौथा पॉइंट है डाउट क्लियर क्लासेस, यानी चौबीस घंटा सातों दिन पूरे साल भर आप लोगों के लिए मैं फ्री रहता हूँ, हमारे पूरा ऑफिस आपके लिए फ्री रहते हैं। और याद रखिएगा जो भी क्वेश्चन पे आपको डाउट हो उस क्वेश्चन को आप लोग अच्छी तरह से पूछ सकते हैं कॉल करके। मैं एक नंबर दूंगा, उस नंबर पे आप अधिक से अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। पहला ऑनलाइन क्लासेस होंगे, यानी आपको सेपरेट से वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इससे क्या होता है my dear student, student बहुत सारे ऐसा भी स्टूडेंट है हमारे झारखंड में जो काम भी करते हैं और पढ़ाई भी करते हैं और एग्ज़ाम देने के बाद उन्हें कम मार्क्स से देखना पड़ता है। तो याद रखिएगा मैं उनके लिए ये सबसे कम प्राइस में सबसे बेस्ट कंटेंट देने वाला हूँ। हम लोग missile classes की पूरी टीम फैमिली लेकर आए हैं इतना कम प्राइस में पूरा सुपर कंटेंट। तो my dear student आपको डाउट क्लास दिए जाएंगे, पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, बेस्ट कंटेंट होंगे, ऑनलाइन क्लासेस होंगे, मिनिमम फी होंगे। पहला ऑनर्स पेपर का जब मैं बात करूं तो याद रखिएगा ऑनर्स पेपर चार ही ऑनर्स पेपर को हमारी टीम करवाएंगे। पहला Political_Science, दूसरा इंग्लिश, चौथा तीसरा हिस्ट्री और चौथा जियोग्राफी, यानी चार ऑनर्स पेपर को सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर सिक्स तक आपके लिए करवाए जाएंगे। याद रखिएगा हर एक सब्जेक्ट के लिए, हर एक ऑनर्स पेपर के लिए अलग अलग टीचर होंगे, आपको घर तक पीडीएफ पहुंचा जाएगा। तो चलिए मैं फ़ी की ओर मूव करता हूँ, फी पी फी की ओर मूव करते हैं। तो याद रखिएगा जैसे कि आप अगर छः महीना ट्यूशन कर रहे हैं तो आपको अट्ठारह सौ रुपया देना पड़ता है। उसके जगह हमारे टीम लेकर आए हैं आपके लिए बेस्ट कंटेंट, ऑनलाइन क्लासेस होंगे, सेपरेट वीडियो होंगे, आपको वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ये कंटेंट याद रखिएगा ये चार सौ निन्यानवे रुपया नहीं है, ये सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपया पैसा है। My dear student ये जो चार सौ निन्यानवे रुपया आप देख पा रहे हैं ये चार सौ निन्यानवे निन्यानवे रुपया नहीं है, ये दो सौ निन्यानवे रुपया है। अगर सेमेस्टर सिक्स में चाह रहे होंगे सर हमें अच्छे मार्क्स लाना है, हमें अच्छे से प्रिपेयर करना है, क्योंकि सर्टिफिकेट एक बार बन जाने के बाद आप लाखों रुपया देने के बाद भी आपका एक शब्द इधर उधर आप नहीं कर सकते हैं। इसीलिए मैं चाह रहा हूँ my dear student कि आप लोग अच्छी तरह से प्रिपेयर हों।
तो दो सौ निन्यानवे रुपया में आप लोगों के लिए मैं हमारे टीम पूरा कंटेंट लेकर आ रहे हैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, यानी missile classes की ओर से ये उपहार दिया जा रहा है दो सौ निन्यानवे। ये ऑफर सीमित समय के लिए रखा गया है। तो अगर किसी भी स्टूडेंट को अधिक जानकारी अगर लेना है कि सर इसके बारे में हमें सेमेस्टर सिक्स के बारे में हमें प्रिपेयर करना अच्छा से, तो याद रखिएगा इस नंबर पर आप लोग कॉल करिए। हमारे ऑफिस का नंबर है nine seven nine eight four five three eight nine three eight nine six. याद रखिएगा nine seven nine eight four five three eight nine six, ये हमारे ऑफिस का नंबर है। इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट करके अधिक जानकारी पूछ सकते हैं। पहला, अगर आपके अड़ोस पड़ोस में कोई सेमेस्टर वन से लेकर सेमेस्टर फाइव तक अभी तक प्रिपेयर कर रहे होंगे, कहीं ट्यूशन पढ़ रहे होंगे, तो my dear student उन्हें भी ये प्रोवाइड करें, इस वीडियो के बारे में उनको बताएं कि सर इतना कम फी में यानी दो सौ निन्यानवे रुपया में आप लोगों के लिए separate video P D F provide कर दिया जाएगा, डाउट क्लासेस होंगे, ऑनलाइन क्लासेस होंगे, मिनिमम फी के लिए करवाया जाएगा, अलग अलग ऑनर्स पेपर के लिए अलग अलग आपके टीचर होंगे। तो my dear student जो मैं नंबर दिया हूं उस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट करें, अधिक से अधिक जानकारी पा सकते हैं। यानी दो सौ निन्यानवे रुपये आप ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और याद रखिएगा ऐसा कंटेंट देंगे हमारे पूरे टीम, तो आप उम्मीद रखें इस बात की कि पूरा ऑफलाइन में इस तरह से कंटेंट आपको नहीं देखने को मिलेंगे। फिर से मैं नंबर लिख देता हूँ nine seven nine eight four five three eight then nine six number पर कॉल करें। तो चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और ऐसा तैयारी करवाया जाएगा my dear student की सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत ही अच्छी तरह से ढंग से करवाया जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। आप देख सकते हैं खंड बी की जब हम लोग मूव करते हैं तो खंड बी को भी पढ़ना बहुत जरूरी है। खंड बी में लिखा हुआ है क्या लिखा है कि किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दें, यानी चार प्रश्न आपके सामने है, दो प्रश्नों का उत्तर देना है, जो दिया है उस पर आप गौर कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं लॉन्ग क्वेश्चन, यानी लॉन्ग क्वेश्चन सात लॉन्ग क्वेश्चन दिए गए हैं आपके सामने, जिसमें से आपको तीन लॉन्ग क्वेश्चन को करना है। यानी लॉन्ग क्वेश्चन बीस मार्क्स के आपसे पूछे गए हैं। लोक प्रशासन की प्रकृति और महत्व की व्याख्या करें। अगला दिया है कि नवीन लोक प्रशासन के उद्भव एवं विकास का वर्णन करते हुए लिखें। अगला दिया है लोक प्रशासन के माध्यम में व्यवहारवादी उपागम की व्याख्या करें। ये सब लॉन्ग क्वेश्चन है आपके पास, सात क्वेश्चन है, किन्हीं तीन क्वेश्चन का आंसर करना है। अगला क्वेश्चन है कि नेतृत्व को परिभाषित करें, इसकी प्रकृति और कार्यों की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर में आपसे कहा गया है प्रशिक्षण क्या है, प्रशिक्षण के उद्देश्य एवं प्रकारों पर एक नोट लिखें। अगला क्वेश्चन है प्रशासन पर एक न्यायिक नियंत्रण के विभिन्न विधियों को लिखें तथा प्रमुख न्यायिक उपचारों की व्याख्या करें। अगला क्वेश्चन है लास्ट है क्वेश्चन, लोक प्रशासन में भूमंडलीकरण के गुण एवं दोषों का व्याख्या करें। यानी क्वेश्चन नंबर एट को अगर मैं अंडरलाइन करूं तो ये क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में अगर अंडरलाइन करूं तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हर साल पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर की ओर मैं सिक्स की ओर मैं मूव करूं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर, तो ये भी हर साल पूछे जाते हैं, क्वेश्चन रिपीट होते हैं। पहला क्वेश्चन, दूसरा जब मैं मूव करता हूँ क्वेश्चन नंबर टू की ओर, तो ये भी क्वेश्चन हर साल रिपीट होते हैं। यानी जो क्वेश्चन रिपीट होता है तो वो उस क्वेश्चन को आपको अच्छी तरह से करना है, क्योंकि हर क्वेश्चन B B M K U और V B U हर साल दो साल बाद पर क्वेश्चन को रिपीट करते हैं। तो चलिए हम लोग इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं my dear student, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।